एलियंस जिसे आप असान भासा में दूसरे ग्रह का निमासी भी कह सकते हैं। हमेशा से एक रहस्य का विशाय राय है। ऐसे मगर कोई देश या कोई संस्ता ये दवा करें कि उसे एलियंस से सिगनल मिले हैं तो ये निश्ची तोड़ पहरान कर देने वाला मुद्दा बन जाएगा। नमस्कार दोस्तों आप दिख रहे हैं गो नारण। दोस्तों हाल में ही Science and Technology डेली जोकी चीन के सरकारी अख़वार है। उसने इस बात का खुलासा सबसे पहले किया कि जंग, टोंजी, वीजिंग, नॉर्मल युनिवर्सिटी, चाइनिज अकेडमी अक्व साइंसेज का एक्स्ट्रा ट्रेस्टियल सिविलाजेशन खोज़टीम के मुख्य बिकानिक है। उनका कहना है कि एस स्पेस में कुछ ऐसे सिगनल मिले हैं जो पहले सिगनल की तुलना में काफी अलग है। तो संभावनाय हो सकती हैं कि एस सिगनल एलियन्स के दोरा भेजे गए हो, मगर फिर इस पोस्ट को डिलिट कर दिया गया। ऐसे में सवाल खरा होता है क्या चीन वाकई में एलियन्स से कोई सिगनल मिला है या सिर्फ जूटे और जूले बाजी के दवा कर रहा है। इसकी जनकारी अभी तक साफ नहीं हो पाई है। आपको बता दे कि चीन का स्काई आई टेलियस्कोप जो कि दुनिया के सबसे वारा टेलियस्कोप है। उसने ये नेरो बेंड एलेक्ट्रो मेंगनेटिक सिगनल को कैच किया। ऐसे सिगनल धर्ती पर कभी नहीं पाए गए। चीन ने ऐसे ऐलियन को सिगनल होने का दवा किया है। हालाकि ये एक सिगनल इंडर फ्रेंस या रेडियो नौइस का भी हो सकता है। सच क्या है। ये कोई नहीं चाहता। मगर एलियन्स से जुरे इसे कोई ख़वर और यूवेफो देखने का दवा पहले भी कई बार किया गया है। अमेरिका के एरिया 51 से भी ऐसी ख़वरे निकल कर सामने आई थी कि एलियन्स प्रिश्मी पर हमला करने वाले हैं। पर ये एलियन्स कहा हैं? किस ग्रह पर हैं? कब आएंगे? क्या उनसे कभी शंपर्ग साथना संभव हो पाएगा? क्या वो धर्ती पर कबज़ा करने के इरादे से आएंगे? क्या वो इंसान का अपना गुलाम बना लेगे? ऐसे कई सवाल जहर में गुमते हैं। जब तक उनके अस्तितो का परमार हम नहीं मिल पात जाता है। जब तक उनके अस्तितो का परमार हम नहीं खोज पाते हैं तब तक ये सवाल आते रहें। उमीद करता हूँ कि ये वीडियो अच्छा लगा हो। शुक्रिया।